आज हम बनाएंगे आमपना क्यूंकि गर्मी बहुत है और बहुत धूप है इसके लिए हमें कुछ ऐसा ड्रिंक चाहिए जो हमें धूप से बचाए गर्मी से बचाए और डीहाइड्रेशन से बचाए तो उसके लिए मैंने यही सोचा कि आमपना बनाते हैं आमपना यह बहुत बढ़िया ड्रिंक है खटा मीठा हलका सा चटपटा भी लगता है और हमेरे सेहत के लिए बहुत अच्छा है तो उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए आईए मैं आपको दिखाती हुए इसके लिए मैंने यह दो आम लिए हैं और इसको हम पानी में उबाल लेंगे अच्छी तरीके से पतीले में भी आप उबाल सकते हैं या फिर आप इसको फुकर में एक सीटी लगाओगे तो अच्छी तरीके से यह उबल के तयार हो जाएगा तो हमें आम चाहिए और मैंने यह डेड़ कब भरके चीन लिया था जिसको मैंने पीस लिया है ताकि वह जल्दी घुल जाए और यह मैंने काला नमक लिया है यह पिंग सॉल्ट है आप जो भी खाते हो यूज कर सकते हो यह सूखा पुदीना है सूखा पुदीना धूप में सुखा के और इसको क्रश करके मैं हमीशा रखती हूं क्य अच्छा हो तो आपको बहुत बढ़िया लगता है और खुश्बू भी आती है बहुत अच्छी तो यह और हमारे शेहत के लिए बहुत अच्छा है यह भुनाववा जीरा तो आईए पहले आम को बॉइल कर लेते हैं अब कि अब तो यह अपना मेंगो बॉइल हो चुका है अच्छी तरीके से यह गल चुका है यह देखिए बहुत बढ़िया भॉए हुआ यह अच्छी तरीके उसको हम चूर लेंगे और च्छीने के बाद इसका पल निकाल लेंगे तो इसको एक चापूं की मदब से चीर ल और यह मैंने सारा पल निकाल लिया है अच्छी तरीके से सारा पल निकाल लिया है अब इसको हम मिक्सर ग्राइंडर में चीनी डाल के और इसका पेस्ट बना लेंगे अच्छी तरीके से ताकि चीनी और यह आम का पल एक में अच्छी तरह भूल जाए इसको हम इसमें ट्रांस और यह जो मैंने चीनी दिया था इसको डाल देंगे इसमें इसको अच्छी तरीके से मिक्सर ग्राइंडर में एस्ट बना देंगे और यह देखिए मैंने एस्ट बना दिया है इसमें चीनी और आम का पल्व है अब इसको हम छान देंगे इसमें रखके अच्छी तरीके से पानी डालते जाएंगे और इसको चाल देंगे और इसको मैंने चाल लिया अच्छी तरह पानी डालके इसमें मैंने दो बोटल थिंदा पानी डाला है एक लिटर का जो बोटल होता है न उससे दो लिटर ठंडा पानी डाला और इसको अच्छी तरीके से स्मिक्षता करेंगे अब इसमें हम साले एड करेंगे काला नमक शूता चमस से एक चमस और थोड़ा सा और यह अपना इंक सॉल्ट एक चमस रहाए हुआ है और यह बुना पिसा जीरा एक चमस और यह छोटा चमस से दो चमस और यह पुदीना भरके टोच्छ प्रश्छा करेंगे तोला साल और इसको अबन निच्पार करेंगे और यह अपना आमपना बनके रेडी है यह अब इसको ग्लास में ट्रांसपर करेंगे पहले हम ग्लास को इस तरीके से फूड़ा सा आमपना एक कटोरी में लेंगे और ग्लास को डिप कर देंगे इस तरीके से बस इस तरीके से करके और फिर यह मैंने आल मिर्ची और नमक लिया है इसको हम इस तरीके से कर देंगे ऐसी है और दूसरा ग्लास लेंगे, दूसरे ग्लास को भी हम इस तरीके से डिप करेंगे और इसको भी इस तरीके से करेंगे और ये आपके लिए आम अना पिल्कुल सेहत से भरपूर और अब जितनी गर्मी है उससे हमें बहुत रहात देने वारी है ये तो प्लीज आप बनाएए पीजिए और सब को घर में पिलाएए प्लीज बनाईए पीजिए और सबको घर में पिलाईए और उससे आपको बहुत रहात मिलेगी और मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा कि आपने बनाया और मुझे कमेंट कीजिए प्लीज सब्सक्राइब शेयर एंड कमेंट